Hello friends, welcome to my YouTube channel Vandana Rai home maker. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक साड़ी से एक डिज़ाइनर लहंगे की कटिंग। तो मेरे पास एक साड़ी पड़ी हुई थी, ये आप देख सकते हैं, ये वो साड़ी है। इस टाइप की साड़ी लगभग सभी लेडीज़ के पास होगी। पहले इस पैटर्न की साड़ियाँ बहुत चलती थीं, ये जरी वर्क वाली। तो मेरे को अक्सर कमेंट आते थे कि मेरे पास जरी वर्क की साड़ी पड़ी हुई है, तो इससे आप कोई ड्रेस डिज़ाइन करना बताएं। तो आज मैं इस साड़ी से आप लोगों को एक ड्रेस डिज़ाइन करना बताऊंगी। तो ये साड़ी आप देख सकते हैं, इसका पैटर्न, ये आंचल है साड़ी का। अगर ऐसी साड़ी आपके पास हो, देखिए ये आंचल हो गया। और फिर इसके बाद ये इधर ऐसी साड़ी है, ये नीचे पूरा इसमें वर्क दिया है और ऊपर प्लेन है, नीचे बॉर्डर दिया हुआ है। और ये इधर थोड़ा सा ये प्लेन है पार्ट, ये आगे टक करने के लिए होता है। तो चलिए इस साड़ी से हम कटिंग शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये साड़ी ये आप देख सकते हैं, ये आंचल है और ये सेम कलर है। आंचल का मतलब अलग से नहीं है, लेकिन आंचल में ये प्रिंट मेरा पूरा भरा हुआ है। तो मैं इससे इस टाइप से लहंगा बनाऊंगी कि ये भरा वाला प्रिंट पूरा मेरे लहंगे के फ्रंट पार्ट में आ जाए और बाकी का ये जो हाफ हाफ प्रिंट है ये मेरा साइड में अटैच हो जाए। और इधर ये जो प्लेन साड़ी है, इस प्लेन को मैं कट करके अलग कर दूंगी। ये जो प्लेन पार्ट है इसमें आप देख सकते हैं ये लेस यहाँ से शुरू हुई है और ये सब स्टोन्स भी यहाँ से लगे हैं। तो यहाँ से इस साड़ी का ये प्लेन पार्ट मैं कट कर दूंगी। और अगर आपके पास ऐसी साड़ी हो जिसका आंचल भी दूसरे कलर का दिया हो, जैसे इसमें तो सेम कलर है, अगर आंचल किसी किसी साड़ियों में दूसरे कलर से होता है तो उस आंचल को भी हम कट करके अलग कर देंगे, क्योंकि ये लहंगा फ्रेंड्स तीन मीटर में, पाँच मीटर में और छः या सात मीटर में भी बन सकता है। ये फुल फ्लेयर्ड लहंगा है, बहुत ज़्यादा घेर वाला। और इस लहंगे के लिए ये मैंने लाइनिंग का कपड़ा रखा है, ये सैंटून का 2.5 मीटर यानी ढाई मीटर कपड़ा है। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है कि ये साड़ी का ये साइड से ये प्लेन वाला पार्ट मैं कट करके अलग कर दे रही हूँ। तो ये कपड़ा आप देख सकते हैं, इसको मैंने कट कर दिया है ये साइड से, और इसका मैं बाद में ब्लाउज़ वगैरह बना लूँगी, इसको मैं अलग रख देती हूँ। और उसके बाद फ्रेंड्स इधर आंचल की तरफ ये आप देख सकते हैं, ये ये आंचल है पूरा और इसमें साइड में भी लेस दी हुई है। तो इस लेस को फ्रेंड्स हम थोड़ा हाफ इंच का डिस्टेंस रखते हुए इस लेस को हम कट कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं इस टाइप से।
ये जरी है, मोती है, इसलिए कटने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है। इस टाइप से हम ये पूरी लेस सिर्फ इस तरफ की कट करके अलग कर लेंगे। तो ये लेस, ये आप देख सकते हैं, ये सिर्फ इतना मैंने कट कर लिया और ये साड़ी है। और अब इसको हम फोल्ड करेंगे जैसे नॉर्मली हम साड़ी फोल्ड करते हैं। इधर से मैंने प्लेन पार्ट भी निकाल दिया है और इसको इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं, लंबाई की तरफ से मैं इसको ऐसे फोल्ड कर रही हूँ। ये ये आप देखिए, इस टाइप से मैंने बराबर से हमको फोल्ड करना है। ये ऐसे एक बार हुआ और फिर एक बार और, ये देखिए इसको ऐसे बिल्कुल उसी तरह जैसे हम तह लगा के बक्से वगैरह में रखते हैं। और अगर हम चाहें तो एक बार और फोल्ड कर लेंगे और ये हो गया। और अब इसको हम ऐसे बराबर से रख लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस साड़ी को मैंने बराबर से बिछा कर रख लिया है। अब हमको जितनी भी लंबाई का लहंगा बनाना है हम नीचे से नापेंगे। ये आप देख सकते हैं, मेरे को 38 इंचेस लंबाई का लहंगा बनाना है और इस लहंगे में ऊपर की तरफ हमारी दो इंच की बेल्ट अटैच होगी। जैसे ये लेस हमारा दो इंच का है, ये आप देख सकते हैं टू इंचेस का लेस है, तो इसी लेस की मैं ऊपर बेल्ट अटैच करूंगी तो दो इंच लंबाई मेरी और बढ़ जाएगी। तो 38 में से हम टू इंचेस कम कर देंगे लंबाई अपने लहंगे की, क्योंकि यहाँ हमको बेल्ट भी लगानी है। तो 36 बचा और एक इंच हम चाहें तो मार्जिन ले लें जो सिलाई वगैरह में चला जाता है। तो 37 इंच, ये आप देख सकते हैं 37 इंच पर यहाँ पर मैंने एक निशान लगा दिया। और ये सिलने के बाद और बेल्ट अटैच करने के बाद हमारा लहंगा 38 एंड हाफ इंच का बन जाएगा। तो और उस साइड से भी 37 इंच पर इस टाइप से हम नाप कर, ये आप देख सकते हैं 37 इंच पर इधर से भी मैं नाप कर निशान लगा लूँगी। और उसके बाद इन दोनों निशानों को इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं, ऐसे मिला दूंगी मैं। ये हो गया। और बस फिर इसको कट करके इतनी साड़ी मैं निकाल कर अलग कर दूंगी। तो ये कटिंग आप देख सकते हैं, ये कटिंग मैंने कर दी है। और अब इस कपड़े को हम हटा देंगे और ये हमारे लहंगे की लंबाई हो गई। जब इसमें बेल्ट अटैच हो जाएगी तो टोटल हमारी लंबाई 38 इंचेस आ जाएगी। और ये कपड़ा मैं दिखा देती हूँ कहता है वन Two, three, four, five, six, seven, eight, ये एट तक कपड़ा है। अगर हमको एट कलियां बनानी है और इस लम इतनी चौड़ाई की, तो हम आठ कलियों का लहंगा भी, एट कलियों का लहंगा भी बना सकते हैं। और अगर हम इसको डबल कर दें इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं ये डबल हो गया, तो ये मेरी सिक्सटीन कलियां हो गई। इसको हम बराबर से नीचे से ऐसे रख के डबल करेंगे तो अगर हम इसमें कटिंग करेंगे तो हमारे लहंगे की नीचे की चौड़ाई ये आप देख सकते हैं इलेवन इंचेस आएगी, मतलब इलेवन इंचेस चौड़ाई की कलियां हमारी लहंगे में बनेंगी और सिक्सटीन कलियां बनेंगी। तो अगर हम सिक्सटीन कलियों का लहंगा बनाना चाहते हैं तो इस तरह से बना सकते हैं। इसको हम नापेंगे, ये देखिए ये इस तरह से ट्वेल्व इंचेस इसकी चौड़ाई यहाँ ऊपर से आ रही है, इलेवन एंड हाफ और ट्वेल्व के लगभग है। तो इसको हम इंची टेप को ऐसे रखेंगे, ये डबल हो गया। और फिर यहाँ पर हम एक निशान लगा लेंगे, ये इसका मिडिल पार्ट हमारा निकल आया है। और फिर उसके बाद हमको क्या करना है कि हमको ऊपर अपने लहंगे में जितनी पतली कलियां अटैच करनी हो, जैसे अगर हम चाहें तो चार इंच की भी कलियां रख सकते हैं, और अगर हमारी कमर बहुत ज़्यादा पतली है तो थ्री इंचेस भी हम रख सकते हैं। तो मैं फोर इंचेस की कलियां ऊपर पतली रखूँगी, तो टू इंच इस निशान के इस साइड ऐसे एक निशान हम टू इंच पर लगाएंगे और फिर इस मिडिल वाले निशान के इस तरफ भी टू इंच का निशान लगाएंगे। तो ये टोटल फोर इंच की हमारी कलियां हो गई हैं। फिर इस निशान से हम हम इसको ऐसे हल्का सा तिरछाई करेंगे, पूरा नीचे तक हमको नहीं ले जाना है, बस यहाँ तक। ये आप देख सकते हैं अंदाज से ही, मतलब यहाँ से हमारी साड़ी में वर्क दिया हुआ था हाफ हाफ, तो बस वहीं तक इसको हम ऐसे ये देखिए तिरछाई कर लेंगे। ये इस टाइप से हो गया। और इस निशान को भी जैसे मैंने यहाँ पर किया था तो इसी की सीध में, ये देखिए इसी की सीध में हम यहाँ निशान लगा लेंगे इसकी सीधाई में। और फिर इसको भी इस निशान से इसी टाइप से तिरछे में हम ऐसे, ये देखिए ये बहुत आसान है, ऐसे मिला लेंगे। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक कट करेंगे तो हमारी एक साथ सोलह कलियाँ कट हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स ये निशान लग चुका है और मैं आपको बता देती हूँ आपकी सुविधा के लिए कि अगर हम नीचे से देखें तो ये सेवनटीन या एटीन इंचेस छोड़कर मैंने ये तिरछाई रखी है। और अगर हम चाहें तो 19 इंचेस भी छोड़ सकते हैं या 20 इंचेस भी, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। फिर यहाँ से हम ऐसे तिरछा कट कर सकते हैं। और अगर हमको आठ कली का लहंगा बनाना है तो हम इसी में क्या करेंगे, जैसे मैंने उसका मिडिल पार्ट निकाला था उसी तरह इसका भी हम ऐसे मिडिल पार्ट इस टाइप से निकाल लेंगे। और यहाँ पर मैंने निशान लगा दिया और ये केवल एट कली का बनेगा क्योंकि सिर्फ आठ तक कपड़ा है ये। तो इसमें हम ऊपर सिक्स या सेवन इंचेस की अपनी कमर के अकॉर्डिंग, अगर हमारी कमर बहुत ज़्यादा चौड़ी नहीं है तो हम सेवन इंचेस, ये आप देख सकते हैं, जैसे हमको सेवन इंचेस इंची टेप में निशान हम देखेंगे और इस पर हमने ऐसे रखा, ये इसका हाफ हो गया। तो यहाँ से इस मिडिल वाले निशान से यहाँ पर एक मैंने लगा लिया और फिर एक निशान मैं यहाँ पर लगा लूँगी इस टाइप से। और फिर इस निशान को भी ऐसे तिरछे में इधर से इधर और इस किनारे वाले निशान को इधर से इधर हम मिला लेंगे, क्योंकि अक्सर मुझे कमेंट आता है कि एट कली का लहंगा हम कैसे बनाएं, तो इस टाइप से हम आठ कली का यानी एट कली का लहंगा भी बना सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं अभी इसे सिक्सटीन कली का बनाने वाली हूँ। तो इसको जब हम ऐसे कर लेंगे और फिर फ्रेंड्स कटिंग करने के पहले इस टाइप की पिन्स आती हैं, ये आप देख सकते हैं, इस टाइप की कपड़ों को सिक्योर करने वाली। तो कपड़े को हम जगह जगह से पहले इस टाइप से पिनअप कर देंगे क्योंकि ये बहुत मोटा तह हो गया है, तो अगर हमारा कपड़ा सरक जाएगा तो हमारी कटिंग गड़बड़ हो सकती है। तो ये देखिए मैंने इसको पिनअप कर दिया है इस टाइप से, आप भी पिनअप कर लीजिएगा, उसके बाद कटिंग करिएगा। तो ये देखिए ये पिनअप हो गई और अब मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स ये बहुत मोटा तह हो गया है और इसको काटने में ये देखिए अगर हमको प्रॉब्लम आए, ये कट नहीं रहा है बहुत आसानी से, इसे हमको बहुत दम लगाना पड़ रहा है। तो हम इसमें से कुछ तह कपड़ा ले लेंगे, जैसे चार पांच तह कपड़ा लेकर फिर हम इसको ऐसे कट करेंगे। तब देखिए ये आसानी से कटते जा रहा है। और फिर जो नीचे का कपड़ा बचा है फिर उसको भी हम, मैंने तो पिनअप कर लिया है तो कपड़ा सरकेगा नहीं, और फिर मैं इसको आसानी से ऐसे कट कर लूँगी। तो ये कटिंग और ये वाली कटिंग मैंने कर ली है और ये मेरे लहंगे की कटिंग हो गई है। और अब इन पिन्स को हम निकाल देंगे और ये लहंगा मेरा कट हो चुका है।
तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।
तो आप लोग ये देख सकते हैं, ये मेरी साड़ी इस टाइप से कट हुई है। ये कलियां, ये देखिए, ये सारी कलियां हैं।
और ये पूरी कट होकर बाहर नहीं निकली हैं, इसी में अटैच हैं। और इसकी स्टिचिंग हम इस टाइप से करेंगे। ये देखिए, इसको हम ये ऊपर से ऐसे सिलते हुए लाएंगे और सिर्फ यहाँ तक हमको नहीं सिलना है, ये बॉर्डर को छोड़कर यहाँ तक हमको पकड़कर सिल देना है। यहाँ एकदम हम पतली सिलाई करेंगे, पतला बिल्कुल लाते हुए, और ऊपर की तरफ थोड़ा हम चौड़ी सिलाई करेंगे जिससे हमारी बेल्ट में ये पूरा एडजस्ट हो जाए। तो मैं इसके लिए आपको बेल्ट की कटिंग कैसे करना है बता देती हूँ। तो फ्रेंड्स, बेल्ट की कटिंग करने के लिए पहले हम अपने कमर की नाप ले लेंगे, या जिसके लिए भी हम लहंगा बना रहे हों हम उसकी नाप ले लेंगे। तो हमको जहाँ से भी हम लहंगा पहनेंगे, जैसे यहाँ अगर हमको नीचे से पहनना है तो ये थोड़ी नीचे की नाप लेंगे और थोड़ी लूज़ नाप ली जाती है, एकदम फिटिंग नाप नहीं ली जाती है, लगभग एक इंच। या अगर हमको ऊपर से पहनना है तो हम ऊपर की नाप ले लेंगे इस टाइप से। तो फ़िलहाल मेरे को ये लहंगा 40 इंचेस कमर का बनाना है, तो 40 इंचेस लंबाई की और 5 इंच चौड़ाई की बेल्ट हम कट करेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये बेल्ट के लिए मैंने कपड़ा कट किया है। ये वर्क वाला पार्ट मेरा बेल्ट में आएगा और इसकी लंबाई ये forty, forty one and half inches है, मतलब वन एंड हाफ इंचेस लंबाई हम बढ़ा लेंगे जो हमारी सिलने में चली जाएगी, जितनी भी हमारी कमर है उससे। और इसकी चौड़ाई यानी विड्थ 5 इंचेस है। तो ये बेल्ट हमारी कटिंग हो गई है। और फ्रेंड्स, अब हम लाइनिंग की कटिंग करेंगे। तो ये लाइनिंग का कपड़ा है, ये 2.5 मीटर कपड़ा है सैंटून का, और इसको मैं ऐसे डबल कर लूँगी लंबाई की तरफ से, ये आप देख सकते हैं इस टाइप से। और फिर इसको बराबर करके पहले हम इसको ऐसे फैला लेंगे। तो इसको मैंने बराबर से फोल्ड कर लिया है और ये आप देख सकते हैं ये वन टू टू फोल्ड कपड़ा है और इधर से खुला हुआ है और इधर से ये बंद पार्ट है। तो बंद पार्ट की तरफ से ऐसे इसका एक कोना पकड़कर हम इसको ऐसे ट्रायंगल शेप में इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं, पहले ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ये हो गया। और फिर इसका यहाँ पर हमें नाप लेनी है। तो ये जो बेल्ट मैंने कट की थी, ये बेल्ट, इसको हम एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे बराबर से, ये हो गया। और फिर एक बार और ये, तो ये फोर तह हो गई है, ये आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोर, मतलब चार बार चार तह हो गई है। फिर इस बेल्ट को हम ऐसे नापेंगे क्योंकि इसी में हमको ये लाइनिंग अटैच करनी है। ये हो गया इस टाइप से, ये देखिए कोने से, और फिर एक निशान यहाँ पर और एक निशान यहाँ पर हम ऐसे लगा लेंगे और फिर इसको हम ऐसे मिला देंगे। ये हो गया। उसके बाद यहाँ से हमको लंबाई लेनी है अपने लहंगे की। तो ये हम अपने लहंगे की पूरी लंबाई यहाँ से ऐसे नापेंगे जितना भी लंबा हमको लेना है। तो ये आप देख सकते हैं ये 38 इंचेस है। तो हम चाहें तो इसको पूरा ले सकते हैं, क्योंकि नीचे से हम फोल्ड भी करेंगे तो थोड़ा छोटा हो जाएगा लाइनिंग। तो यहाँ पे हम एक निशान लगा लेंगे 38 और उसके बाद टेप को थोड़ा सा ऊपर से और थोड़ा सा नीचे से सरकाते हुए ऐसे 38 इंचेस पर हम ऐसे निशान लगाते जाएंगे। ये हमारा अम्ब्रेला कट घेरा तैयार हो रहा है। तो ये आप देख सकते हैं इस टाइप से हमको निशान लगाना है। ये हो गया, ये 38 इंचेस पर ही ऐसे हमारा निशान पूरा लगता जाएगा। और ये किनारे पर भी ये 38 इंचेस पर। और फिर अब इन सारी डॉट्स को हम इस टाइप से मिला देंगे। ये देखिए, ये, ये हमारा, और फिर इसकी कटिंग और इसकी कटिंग हम कर देंगे। तो ये कटिंग और ये वाली कटिंग, ये दोनों कटिंग मैंने कर ली है। और ये कपड़ा हमारा इतना छोटा है तो इसमें हम इस कट तो इस कटे हुए कपड़े को हम इसको इस टाइप से रखेंगे। ये सीधा वाला पार्ट ऐसे इसके ऊपर, ये आप देख सकते हैं, ऐसे मैंने इसको इस तरह से बराबर से रख लिया। ये हो गया। और फिर इसकी कटिंग करके हम इस टाइप से, ये आप देख सकते हैं, इसको मैंने ये थोड़ा सा इधर से बराबर से कट कर दिया। और इधर से अगर हमको समझ में ना आ रहा हो तो इसको हम ऐसे फोल्ड कर सकते हैं, ये ऊपर से इस टाइप से, ये देखिए ये हो गया। ये ऊपर से हम बराबर रखेंगे और ये कपड़ा हमारा ये जो इतना एक्स्ट्रा है ये इसको हम इस तरह से कट कर लेंगे ये। और ये हमारा पीस जो छोटा पड़ रहा था ये हमारा कट कर निकल आया है। और इस पीस को अगर हम चाहें तो इसी समय ये जो पार्ट छोटा है इसमें पिनअप कर लेंगे, जिससे हमको सिलाई करते समय कोई दिक्कत ना आए और हम इसको पकड़कर सिलाई कर सकें। तो इसको मैंने पिनअप कर दिया है, ये दोनों टुकड़े ये आप देख सकते हैं। और अब इसी पिन पिनअप जहां मैंने किया है यहीं पर हम सिलाई कर देंगे। और ये आप देख सकते हैं कि ये कितना घेरदार मेरा लाइनिंग का कपड़ा कट हो गया है। तो अब हमको क्या करना है कि ये जो मैंने पिन लगाई है ये आप देख सकते हैं, इस पिन को निकाल कर हम इस पर स्टिचिंग कर देंगे।
तो फ्रेंड्स, लहंगे की कटिंग कंप्लीट हो गई है और इसको मैंने ऐसे रख कर बताया है। ये देखिए, इस तरह से इन कलियों को हम इस टाइप से ऊपर से ज़्यादा ज़्यादा पकड़कर अटैच करते जाएंगे, जिससे ये इतने में ही एडजस्ट हो जाएं। ये सारी डबल डबल कलियां हैं और नीचे की तरफ हमारी सिलाई जो है पतली होती जाएगी और बॉर्डर पर हमको नहीं सिलना है, केवल ये सिलाई हमारी यहाँ तक ही आएगी। तो ये सारी हमारी लगेगी कि पूरी कलियां हैं। और सारी कलियां अटैच करने के बाद ये जो मेरा आंचल वाला पार्ट था जिसपे ये सब फ्लावर्स दिख रहे हैं और बाकी में देखिए ये फ्लावर्स केवल नीचे नीचे हैं, तो ये हम घुमा लेंगे, इसको हम मिडिल में कर लेंगे, बीच में अपने लहंगे के, और आगे से पीछे तक किनारे तक ये थोड़े थोड़े वाले फ्लावर्स हमारे आएंगे। और ये जो ऊपर तक फ्लावर हैं इसको हम स्टिचिंग करने के बाद बीच में एडजस्ट करेंगे। तो इस लहंगे की स्टिचिंग भी मैं आपको करके दिखाऊंगी अपनी अगली वीडियो में, और वो वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकती हैं, मैंने उस पर अपलोड कर दी है। एक्चुअली वीडियो बहुत लंबी हो जाती, इसलिए मैंने इसकी स्टिचिंग की वीडियो अलग बनाई है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी ये लहंगे की कटिंग की वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आप लोग चाहें तो मुझे facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फिर मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में इस लहंगे की स्टिचिंग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।